जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू आपके YouTube channel M ninety seven study में आपका फिर से स्वागत है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, इस वक्त की बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल के आ रहा है। वैसे छात्र एवं छात्राएं जो 2022 में फाइनल बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, चाहे वो मैट्रिक के स्टूडेंट हो या फिर इंटर के स्टूडेंट हो। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें दोस्तों, सेंटअप एग्जाम को लेकर के बड़ा बदलाव देखने को मिला। और साथ ही साथ आप सभी को बता देना चाहते हैं दोस्तों, दो हज़ार बाईस में जो फाइनल बोर्ड एग्जाम होगा उसमें कितने नंबर का आपका एग्जाम होने वाली है और आपको कितने नंबर का जवाब देना है। अगर आप सेंटअप एग्जाम नहीं पास करते तो आपको फाइनल बोर्ड एग्जाम देने का अनुमति नहीं मिलेगा। साथ ही साथ आप सभी को बता दें दोस्तों, पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर अच्छी तरह से दे दी है, उसके लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बने रहना होगा, तभी जाकर के पूरी जानकारी अच्छी तरह से मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले आप सभी को बता दें, चैनल पर पहली बार जुड़े तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सब यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इंटर मैट्रिक सेंटर परीक्षा की तैयारी में जुटा बिहार बोर्ड। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता देना चाहते हैं कि बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल के आ रहा है। जो भी छात्र एवं छात्राएं, चाहे वो मैट्रिक का स्टूडेंट हो अथवा इंटर का स्टूडेंट हो, जो भी दो हज़ार बाईस में फाइनल बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, तो आप सभी को बता देना चाहते हैं दोस्तों, एग्जाम को लेकर के सेंटअप परीक्षा को लेकर के जो है दोस्तों उसकी तैयारी में जुट गया है बिहार बोर्ड। जी हाँ दोस्तों, अगले कितने दिनों में आपका सेंटअप एग्जाम होने वाली है। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे साफ साफ बता दिया गया है कि आगामी वर्ष दो हज़ार बाईस बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए बिहार बोर्ड समय के अनुसार सभी कारोबार को कर रहा है। ऐसे में बोर्ड सूत्रों का मानना है कि अगले महीने यानी अक्टूबर महीने में इंटर मैट्रिक सेंटर परीक्षा होने की संभावना है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि आपका अक्टूबर या फिर नवंबर में मैट्रिक और इंटर का सेंटअप एग्जाम होने की संभावना व्यक्त की गई है, क्योंकि इसमें आपको बता दें दोस्तों बिहार बोर्ड इसके पीछे बहुत जोर शोर से लगा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, बता दें इसको लेकर लिए बोर्ड सेंटअप परीक्षा के लिए तैयारी में जुट चुका है। बता दें इस वर्ष सेंटअप परीक्षा में कई बदलाव छात्रों को में देखने मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता देना चाहते हैं कि इस बार जो सेंटअप परीक्षा होगा उसमें कई बदलाव देखने को मिलेगा। बोर्ड एग्जाम पैटर्न से लेकर वह अन्य सहित जानकारी छात्रों को सेंटअप परीक्षा में मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आपको बता देना चाहते हैं कि बोर्ड एग्जाम जो होगा आपको पैटर्न से लेकर के जो आपका सेंटअप एग्जाम में सिलेबस रहेगा सारा चेंज देखने को मिलेगा। जब आप एग्जाम देने जाइएगा तभी आपको पता चलने वाली है कि पैटर्न में क्या बदलाव हुआ है और सिलेबस में क्या बदलाव हुआ है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता देना चाहते हैं इस वर्ष कितने ऑब्जेक्टिव कितने सब्जेक्ट बोर्ड परीक्षा में पूछे जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता देना चाहते हैं जैसा कि दो हज़ार इक्कीस में जो ऑब्जेक्टिव की संख्या थी वो फिफ्टी फिफ्टी था। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता देना चाहते हैं कि अगर दस क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव आया था तो उसमें पाँच गो का जवाब देना था, एग्जाम्पल के तौर पे हम बता रहे हैं। तो इस बार जो है आपको ऑब्जेक्टिव की जो संख्या रहेगी वो कितना रहेगी आपको एग्जाम देने के बाद ही पता चलने वाले है, सेंटअप एग्जाम देने के बाद। आपको बता दें दोस्तों, यहाँ पे साफ साफ बता दिया कि बोर्ड परीक्षा में पूछे जाएंगे छात्रों के बीच ये भी बड़ी सवाल है, ये सब की जानकारी छात्रों को सेंटअप की परीक्षा में मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, बोर्ड अपनी तैयारी में जुट चुका है। बता दें बोर्ड अध्यक्ष का छात्रों के लिए यह भी संदेश है कि छात्र भी अपने बोर्ड परीक्षा तैयार में जोर शोर से जुट जाएं, वह सेंटअप परीक्षा में छात्रों को पास होना अनिवार्य है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें यहाँ पे बोर्ड साफ साफ बता दिया है कि छात्र भी सेंटअप एग्जाम में पास करें तभी आपको फाइनल बोर्ड एग्जाम देने की अनुमति मिलेगी, अन्यथा फाइनल बोर्ड एग्जाम नहीं दे पाइएगा।
क्योंकि सेंटअप परीक्षा का एक रूल होता है दोस्तों कि अगर आप सेंटअप एग्जाम नहीं पास करते हैं तो आपको फाइनल बोर्ड एग्जाम देने को नहीं मिलेगा। तो जो भी छात्र एवं छात्राएं 2022 में फाइनल बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, चाहे मैट्रिक का हो या फिर इंटर का हो, आप तैयारी में लग जाएँ। तो दोस्तों यहाँ पे सारी जानकारी अच्छी तरह से मिल गई होगी। तो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट। Thank you दोस्तों।